अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome back to Momo dress designing. आज की वीडियो में हम abaya या गाउन जो हम लोग लेते हैं उसको रिसाइज़ करना सीखेंगे। आप अपने साइज़ के अकॉर्डिंग उसको किस तरीके से एडजस्ट कर सकते हैं वो आज कंप्लीट वीडियो में डिस्कस करेंगे। सबसे पहले ये देखिए, हम इसकी लेंथ निकालते हैं। तो इसकी लेंथ जो है हमारे पास 55 इंचेस है, जबकि मुझे इसको 50 इंचेस तक एडजस्ट करना है। और जो हमारे पास स्लीव्स हैं उसकी लेंथ अगर हम देखें तो ये 24 इंचेस है टोटल, जबकि मेरी रिक्वायर्ड लेंथ जो है 20 इंचेस है। तो इसके जो हम किस तरीके से सबको रिसाइज़ करेंगे कि बिल्कुल भी इसकी शेप वगैरह आउट ना हो, वो हम देखेंगे। सबसे पहले हमने इसको इस तरीके से इकट्ठा करके इसका सेंटर निकाल लेना है। और अब जो हमारे पास 50 इंच की लेंथ है, मिड से हम उसको 50 इंचेस पे, जबकि कॉर्नर वाली साइड से हम इसको 48 इंचेस पर अब मार्क करेंगे और इस तरीके से थोड़ी सी राउंड शेप, गोलाई में हम इसको शेप दे लेंगे। अब जो हमने मार्किंग की है इसके साथ साथ हमने इसको रख कर कंप्लीट कट कर लेना है। और जो इसके अंदर ट्रिक है वो ये है कि हमने इसको जो नीचे की सिलाई है वो हम किस तरीके से करेंगे। ये देखें, यहाँ पर हमारे पास लेंथ जो है 51 इंचेस आ गई है। वन इंच जो है वो हम रख रहे हैं इसकी नीचे की स्टिचिंग के लिए। और ऊपर से जो हमारे पास स्लीव्स हैं ये देखें, इस तरीके से हम इसको उल्टी साइड इसकी निकालेंगे और ओवरलॉक किया गया है, इसको भी हम ओपन कर लेंगे और इसकी स्लीव्स को सेपरेट कर लेंगे, सारी सिलाई खोल लेंगे। यहाँ पर ये देखें, स्लीव्स को हमने सेपरेट कर लिया और अब हम इसकी जो दोनों स्लीव्स हैं उनको हमने एक साथ रख लिया है और ट्वेंटी इंचज़ पर हमने इसको मार्क कर लेना है। आपको अपनी स्लीव्स लेंथ के मुताबिक जितना चाहिए होगा आप उतना रखोगे। और उसके बाद ये देखें, सिंपली हमने इसको शेप नहीं देनी, बस गोलाई में हल्का सा इसको हमने कट करना है। उसके बाद हमने जो है इसकी सेंटर को सेंटर से मिलाते हुए, अपने गाउन के सेंटर के साथ स्लीव के सेंटर को मिलाते हुए, और उसके बाद कोई एक्स्ट्रा कपड़ा आ रहा है तो उसको आगे की तरफ निकाल देना है और स्लीव्स को हमने अपने गाउन के साथ अटैच कर लेना है। स्लीव की राइट साइड गाउन की राइट साइड के ऊपर है और बैक साइड पर यहाँ पर सिलाई लगाई जा रही है। इस सारे को हमने इस तरीके से स्टिच कर लेना है। और उसके बाद जो हमारे पास फ़िटिंग की सिलाई है, स्लीव को अटैच करने के बाद हमने इसकी फ़िटिंग की सिलाई जो हमने ओपन की थी उसको अब दोबारा से हम यहाँ पर स्टिच कर लेंगे। इसमें फ़िटिंग नहीं की जाती है, बिल्कुल साथ साथ हमने जो कटिंग की गई है उसी के साथ साथ हमने दोबारा से सिलाई लगा लेनी है। जो एक्स्ट्रा फैब्रिक थोड़ा सा निकला है उसको नीटन कर लेंगे यहाँ पर। और यहाँ पर हमारी स्लीव्स जो हैं ये देखिए इस तरीके से बिल्कुल जैसे हमारे पास पहले अटैच की गई थी वैसे ही हमने इनको दोबारा से अटैच कर लिया है, बिल्कुल इजी वे में।
और अब हम इसके नीचे को जो नीचे वाली साइड है उसको डन करते हैं। ये देखें, ये बिल्कुल स्ट्रेट नहीं है, जिसको हम इस तरीके से फोल्ड करके, डबल फोल्ड करके सिंपली सिलाई लगा लें।
लेकिन इसकी शेप नीचे से जो है वो राउंड है। तो ये देखें जो हमने कटिंग इसकी सेपरेट की थी और उसके ऊपर जो स्टिचिंग की गई है नीचे से जो हमने फैब्रिक कट किया था, उस पर ये देख सकते हैं कितनी नीट सिलाई की गई है। ये हमने किस तरीके से करनी है उसके लिए यहाँ पर सबसे पहले मैंने थ्रेड जो है वो यहाँ पर दूसरे कलर का लगा लिया है और उसके बाद जो हमारे पास कटिंग थी राउंड शेप में वो ली है। इसके ऊपर पहले मैं आपको रफ करके बताती हूँ। ये देखिए सिंपली हमने पहले इसको एक बार फोल्ड करना है और एक बार फोल्ड करने के बाद इसके ऊपर हमने सिलाई लगा देनी है। बिल्कुल कॉर्नर पर सिलाई लगाएंगे और इसी को अब दोबारा से हम फोल्ड करेंगे और उसके बाद फिर हमने कॉर्नर कॉर्नर पर ही सिलाई लगाते जाना है। इस तरह से क्या होगा, इसको इकट्ठा एक ही बार हमने डबल फोल्ड करके सिलाई नहीं करनी, पहले सिंगल फोल्ड करके उसके बाद दोबारा से फोल्ड करके सिलाई लगाएंगे। ये देखें कितनी नीट सिलाई हमारे पास आई है। तो अब जब सेम थ्रेड से हम वर्क करेंगे तो आ, बिल्कुल जो है ये थ्रेड भी नज़र नहीं आएगा और बिल्कुल नीट सिलाई आएगी। ये देखें इस तरीके से हमने सिंगल फोल्ड करके इसको सिलाई करते जाना है। पहले एक साइड कर लेंगे और उसके बाद हम इसकी दूसरी साइड को डन कर लेंगे। साइड पे जो सिलाई थी फिटिंग की, निचली साइड से भी हमने उसको थोड़ा सा खोल लिया है। अब ये देखें एक सिंगल सिलाई लगा ली, इसी को दोबारा फोल्ड करके और इसी के ऊपर कॉर्नर कॉर्नर पर दोबारा हम सिलाई लगाएंगे। ये बिल्कुल वैसे ही है जैसे जेंट्स शर्ट का जो राउंड शर्ट्स होती हैं उसका जो गोल घेरे को जो सिलाई करते हैं, सेम उसी मेथड से हमने इसको सिलाई करना है। ये आप देख सकते हो कि कितनी नीट सिलाई आ रही है। तो मोस्टली लोग जो है रीसाइज़ तो इसको कर लेते हैं, लेकिन ये समझ नहीं आता कि नीचे से इसको बिल्कुल नीटली सिलाई किस तरीके से लगाएंगे। तो इसी वे में आप इसको सिलाई लगा सकते हैं और अपने गाउन को जो है वो रीसाइज़ कर सकते हैं। बहुत सी बहनें जो हैं वो टेलर को स्पेशली जाकर देती हैं कि हमें इसको रीसाइज़ करके दें या हमें इसकी जो लेंथ है वो कम करके दें। तो आप यही काम खुद घर पर भी कर सकते हैं। ये देखें इस तरीके से अब मैं इसको सारे को कंप्लीट कर लेती हूँ और इसकी फ़ाइनल लुक आपको दिखाती हूँ। और एंड पे हम इसको फ्रंट और बैक दोनों को करने के बाद सेम इसी तरीके से हम यहाँ पर इसको दोबारा से ज्वाइन कर देंगे। ये देखें यहाँ पर हमारे पास फाइनली हमारा जो गाउन था वो बिल्कुल रेडी हो चुका है और इसको हमने रीसाइज़ कर लिया है। इसकी लेंथ को हमने कम कर लिया, स्लीव की लेंथ को भी और इसकी ओवरऑल लेंथ को भी हमने कम कर लिया है और सिलाई आप देख सकते हैं। सो, अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा। इसके साथ साथ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन बटन को प्रेस कीजिए ताकि आपको इस तरह की हर न्यू आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिले। Thank you for watching.